स्वागत है आपको एक बार फिर से मेरे YouTube चैनल पर। तो आज क्लास बारह के भौतिक विज्ञान अभ्यास दो, अभ्यास का नाम है स्थिर वैद्युत विभव तथा धारिता के अभ्यास प्रश्नों के बारे में अध्ययन करेंगे। तो पिछले भाग में प्रश्न नंबर एक और प्रश्न नंबर दो को बताया गया, तो इस भाग में प्रश्न नंबर तीन और प्रश्न नंबर चार पाँच आगे के सभी प्रश्नों को हल करके बताया जाएगा। तो आप सभी विद्यार्थी एक एक क्वेश्चन को नोट करते चलिए और अपने कॉपी में लिखते चलिए। तो प्रश्न नंबर तीन है, छः सेमी छः सेमी दूरी पर अवस्थित दो बिंदुओं ए एवं बी दो आवेश दो माइक्रोकुलाम तथा माइनस दो माइक्रोकुलाम रखे हैं, निकाय के समविभव पृष्ठ की पहचान कीजिए। तो अब यहाँ निकाय का जो समविभव पृष्ठ की पहचान करना है और दूसरा क्वेश्चन है इस पृष्ठ के प्रत्येक बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की दिशा क्या है। तो इसमें दो प्रश्न दिया गया है। तो सबसे पहले यह देखेंगे कितने सेमी दिया गया है, छः सेमी दूरी पर अवस्थित कितने बिंदु हैं, दो बिंदु हैं। तो यहाँ सबसे पहले लिखेंगे हल, और हल लिखने के बाद से अब यहाँ दो बिंदु को बना लेंगे। अब यहाँ जो है सबसे पहला जो बिंदु है वह ए है और दूसरा जो बिंदु है बी है। ए पर कितने माइक्रोकुलाम हैं, तो ए पर जो है दो माइक्रोकुलाम है और बी पर जो है माइनस दो माइक्रोकुलाम है। कितनी दूरी पर उपस्थित हैं, तो यहाँ से टोटल दूरी जो है छः सेमी की दूरी पर उपस्थित हैं। तो यहाँ से यहाँ तक जो है कितनी दूरी है, टोटल छः सेमी की दूरी है। अब समविभव पृष्ठ, समविभव पृष्ठ मतलब यहाँ पे जो बीचों बीच में यहाँ समविभव पृष्ठ पर उसका विभव क्या होगा इसकी पहचान करना है। तो यहाँ सबसे पहले अब यहाँ से यहाँ तक टोटल दूरी कितना हो गया, तो तीन सेमी हो जाएगा, तीन सेमी। और यहाँ से जो है टोटल दूरी जो है तीन सेमी, टोटल कितना हो जाएगा छः सेमी। टोटल कितना दूरी है, तो छः सेमी दूरी है। अब यहाँ पहला जो आवेश लिखेंगे क्यू वन, क्यू वन कितना है, तो क्यू वन जो है दो माइक्रो कुलाम। अगर ये माइक्रो हटाते हैं तो क्या लिखेंगे, दो गुणे दस के पावर माइनस छः कुलाम हो जाएगा। माइक्रो में कितना पावर होता है, तो दस के पावर माइनस छः पावर होता है। मतलब एक माइक्रो कुलाम में कितने कुलाम होते हैं, तो दस के पावर माइनस छः कुलाम होते हैं। तो क्यू वन समझ में आ गया होगा। अब हम लोग सीखेंगे क्यू टू। क्यू टू कितना है, तो माइनस जो है दो माइक्रो कुलाम है। अब यहाँ पर क्यू टू बराबर लिख लेंगे माइनस दो माइक्रो में कितना लिखेंगे, दस के पावर माइनस छः कूलाम। तो क्यू वन क्यू टू आप सभी विद्यार्थियों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब यहाँ आर वन, आर वन बराबर क्या है, तो तीन सेमी है, मतलब पहला जो दूरी है यहाँ से यहाँ तक इसको आर वन मान लेते हैं और यहाँ से यहाँ तक इसको are to मान लेंगे। तो आर वन तीन सेमी है, तो अब लिखेंगे आर वन बराबर तीन, सेमी को हटा देंगे तो दस के पावर माइनस दो हो जाएगा और यहाँ हो जाएगा मीटर। तो आर वन जो है क्या बना, तीन गुणे दस के पावर माइनस दो मीटर हो गया। Are to बराबर कितना है, तो are to बराबर तीन सेमी है। अब यहाँ सेमी को हटा देंगे तो are to बराबर भी क्या बन गया, तीन गुणे दस के पावर माइनस दो मीटर। तो सेमी से किसमें बदलना होता है, मीटर में बदलना होता है। अब यहाँ जो है इस बिंदु पर की गणना करना है समविभव पृष्ठ पर विभव क्या होगा, तो यहाँ लिख लेंगे बिंदु सी। अब यहाँ बिंदु सी है तो लिखेंगे सी बिंदु पर, सी बिंदु पर विभव, सी बिंदु पर क्या लिखेंगे, विभव। विभव किससे प्रदर्शित करते हैं, तो भी से। भी बराबर क्या बनेगा, V one plus V two हो जाएगा। तो सी बिंदु पर विभव जो हो गया V one plus V two. अब we one का सूत्र क्या होता है, तो एक बटा फोर पाई अपसाइलम जीरो और यहाँ लिखेंगे क्यू वन बटा आर वन प्लस और यहाँ बनेगा एक बटा फोर पाई अपसाइलम जीरो और यहाँ लिखेंगे क्यू टू बटा are to. यह we one का सूत्र बन गया और यह जो है किसका सूत्र है, we to का सूत्र हो गया। अब इसमें से कॉमन क्या ले सकते हैं, तो इसमें से कॉमन एक बटा four pi epsilon zero common ले लेंगे तो अंदर क्या बचेगा, क्यू वन बटा R one plus Q two बटा are to बच जाएगा। अब यहाँ मान रखेंगे एक बटा फोर पाई अपसाइलम जीरो। अब यहाँ एक बटा फोर पाई अपसाइलम जीरो को यहाँ नीचे नोट कर लेंगे। क्यू वन का मान कितना है, तो क्यू वन का मान दो गुणे दस के पावर माइनस छः, आर वन का मान क्या है, तीन गुणे दस के पावर माइनस दो। यहाँ अब माइनस हो जाएगा क्योंकि क्यू टू का जो मान है वो माइनस में दिया गया है। यहाँ देखिए माइनस कितना है, दो माइनस दो गुणे दस के पावर माइनस छः, तो यह प्लस और माइनस मिलेगा तो क्या बनता है, माइनस हो जाएगा, दो गुणे दस के पावर माइनस छः बटा तीन गुणे दस के पावर माइनस दो। तो यह जो मान रखने के बाद से ध्यान देंगे, अब यह मान रखने के बाद से क्या है कि यह दोनों मान सेम है, तो इसमें से इसको घटा देंगे, एकदम सेम मान है और इसमें ये भी मान जो है सेम है, तो घटने के बाद से क्या आ गया, v बराबर एक बटा फोर पाई अपसाइलम जीरो, और ये घट जाएगा तो क्या आ जाएगा, जीरो। जीरो में जब गुणा करेंगे तो v का मान क्या आ गया, जीरो आ गया। तो समविभव पृष्ठ पर विभव का मान क्या होता है, तो शून्य होता है।
तो समविभव पृष्ठ किसे कहते हैं? जहाँ पर विभव क्या हो, समान हो, शून्य हो। तो समविभव पृष्ठ पर जो हमारा वोल्टेज आ गया, क्या आ गया आपका? शून्य आ गया। तो यहाँ लिख देंगे अतः सम विभव पृष्ठ पर, समविभव पृष्ठ पर विभव का मान, विभव का मान शून्य होता है। तो समझ में आ गया होगा पहला क्वेश्चन। अब इसमें दूसरा क्वेश्चन क्या है? तो दूसरा क्वेश्चन है, इस पृष्ठ के प्रत्येक बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की दिशा क्या होगा? तो दिशा क्या होगा? तो यहाँ जो आवेश है यह प्लस आवेश से कहाँ पर है? माइनस आवेश की ओर है। यह दो जो माइक्रोकुलाम है यह प्लस है और यह जो दो माइक्रोकुलाम है यह क्या है? माइनस है। तो नीचे लिख लेंगे अब। अब यहाँ बी, बी का जो उत्तर होगा समविभव पृष्ठ, सम विभव पृष्ठ में, समविभव पृष्ठ में वैद्युत क्षेत्र, वैद्युत क्षेत्र, क्षेत्र सदैव, सदैव प्लस, सदैव प्लस से माइनस आवेश की, आवेश की, की ओर कार्य करता है, कार्य करता है। तो समविभव पृष्ठ जो है वैद्युत क्षेत्र, वैद्युत क्षेत्र सदैव की कैसे काम करता है? तो प्लस से माइनस आवेश की ओर कार्य करता है। तो बी भी आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा, क्योंकि चित्र में आप सभी विद्यार्थी देखे होंगे कि यह आवेश क्या है, प्लस है, और यह आवेश क्या है, माइनस है। तो प्लस आवेश से माइनस आवेश की ओर कार्य करता है। तो अब सीखेंगे प्रश्न नंबर चार। तो क्वेश्चन नंबर चार है, बारह सेमी त्रिज्या वाले एक गोली चालक के पृष्ठ पर एक दशमलव छः गुणे दस के पावर माइनस सात कूलाम का आवेश एक समान रूप से वितरित है। पहला गोले के अंदर, दूसरा जो है गोले के ठीक बाहर, और तीसरा जो दिया गया गोले के केंद्र से 18 सेमी पर अवस्थित किसी बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र का तीव्रता क्या होगा। तो यहाँ पर तीन प्रश्न दिया गया है, क्रमशः ए बी सी लिखा गया है। आप सभी विद्यार्थी पहले इसे अपने क्वेश्चन को नोट कर लीजिए और एक एक क्वेश्चन को आप सभी विद्यार्थी समझिए, जहां भी दिक्कत हो वहां तुरंत कमेंट कीजिए। तो 12 सेमी त्रिज्या मतलब एक गोला है और उसका जो है त्रिज्या जो है, अब यहाँ से जो टोटल इसकी त्रिज्या है यहाँ से यहाँ तक टोटल क्या है, 12 सेमी है। और इसके चालक के पृष्ठ पर जो आवेश है वह क्या है, एक दशमलव छः गुणे दस के पावर माइनस सात कूलाम। इसके चालक के पृष्ठ पर जो है आवेश एक समान रूप से क्या है, वितरित है। तो पहला इसमें क्वेश्चन को पहले हल करेंगे। तो पहला क्वेश्चन है गोले के अंदर। अब यहाँ हल लिखने के बाद से पहला जो एक को हल करेंगे तो गोले के अंदर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता की गणना करना है। तो अब यहाँ टोटल पहले देखेंगे आर बराबर क्या मान दिया है, तो आर बराबर मतलब त्रिज्या, आर बराबर क्या है, 12 सेमी है, तो 12 सेमी हो जाएगा। और यहाँ लिखेंगे आर बराबर जब 12 सेमी है तो 12 गुणे दस के पावर माइनस दो से गुणा कर लेंगे तो यह क्या बन जाएगा, मीटर में बन जाएगा। तो अब यहाँ जो लिखा गया गोले के अंदर, तो अब गोले के अंदर जो है यहाँ पर जो है आवेश का मान क्या होता है, तो लिख देंगे गोले के अंदर, गोले के अंदर आवेश का मान जो होता है, गोले के अंदर आवेश का मान शून्य होता है। गोले के अंदर आवेश का मान क्या होता है, शून्य होता है। अब यहाँ क्योंकि जो आवेश दिया गया है या गोले के चारों ओर जो आवेश दिया गया एक दशमलव छः, और यहाँ जो गोले के केंद्र पे जो आवेश है वहाँ पे मान क्या होगा, गोले के अंदर आवेश का मान शून्य होगा। अब गोले का जो अंदर जो आवेश है जब शून्य होगा तो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता भी क्या होगा, शून्य हो जाएगा, क्योंकि सूत्र होता है ई बराबर एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन जीरो क्या होता है, क्यू बटा आर स्क्वायर होता है। यह सूत्र आप सभी विद्यार्थी पढ़े होंगे। तो अगर यहाँ मान आवेश का मान शून्य रख दिया जाए तो एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन जीरो क्यू का मान जीरो बटा क्या हो जाए, आर स्क्वायर. जब जीरो से गुणा कर लेंगे तो ई बराबर क्या आ गया, जीरो आ गया। मतलब गोले के केंद्र पर, मतलब गोले के जो अंदर जब वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान भी क्या होता है, शून्य होता है, क्योंकि शून्य यहाँ आवेश भी शून्य होगा, जब आवेश शून्य होगा तो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता भी क्या गया, शून्य आ गया। तो यहाँ लिख लेंगे गोले के अंदर, गोले के अंदर, गोले के अंदर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होगा, शून्य होगा। वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य होगा।
तो पहला समझ में आ गया होगा ए। तो अभी आवेश यहाँ जो शून्य रखे हैं तो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता भी क्या होगा, शून्य है। तो नीचे लिख लीजिए, गोले के अंदर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान क्या होगा, शून्य होगा। अब इसमें दूसरा क्वेश्चन है गोले के ठीक बाहर। अब गोले के ठीक बाहर जब आएंगे तो यहाँ पर आवेश क्या है, तो एक दशमलव छः गुणे दस के पावर माइनस सात आवेश है। तो अब यहाँ लिखेंगे बी, बी में अब आर बराबर क्या है इसमें, तो आर बराबर जो है बारह सेमी दिया गया था, क्योंकि गोले के ठीक बाहर हमको आना है तो बारह सेमी जो है त्रिज्या है। तो अब यहाँ त्रिज्या को अगर जो सेमी में दिया गया है उसको किस में बदल दें, मीटर में, तो बारह गुणे दस के पावर माइनस दो अब क्या बन गया, मीटर हो गया। उसके बाद से इसमें आवेश Q बराबर क्या है, तो आवेश Q बराबर एक दशमलव छः गुणे दस के पावर माइनस सात कूलाम है, आवेश हो गया। और गोले के ठीक बाहर जब हम लोग वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता की गणना करेंगे तो E बराबर लिख लेंगे प्रश्नवाचक, मतलब वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता की गणना करना है। तो अब यहाँ लिखेंगे गोले के, गोले के ठीक बाहर, ठीक बाहर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला आप सभी विद्यार्थी जानते हैं, E बराबर होता है एक बटा four pi epsilon zero Q बटा क्या होता है आर स्क्वायर. तो अब यहाँ जो है मान को रख लेंगे तो E बराबर जो है एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन जीरो का मान क्या है, नौ गुणे दस के पावर नौ हो जाएगा। Q, Q मतलब आवेश, और आवेश का मान क्या है तो एक दशमलव छः गुणे दस के पावर माइनस सात, यह आवेश हो गया, बटा हो जाएगा आर का मान। तो आर का मान जो है कितना है, तो आर का मान बारह गुणे दस के पावर माइनस दो, बारह गुणे दस के पावर माइनस दो। क्यों दो बार लिखे हैं, क्योंकि यह आर का स्क्वायर है तो इसलिए मान को दो बार लिखे लिया गया है। अब इसको आप सभी विद्यार्थी हल कर लीजिएगा। हल करने पर इसका मान आ जाएगा दस के पावर जो है सात, दस के पावर सात आ जाएगा। और यहाँ लिख लेंगे न्यूटन प्रति कूलाम। अगर आप हल नहीं करना जानते हैं तो आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा कि हल हम नहीं करना जानते हैं, तो आप लोग को हल करके पूरा बताया जाएगा। यहाँ से जो है इसमें गुणा कर लिया जाएगा, पावर को एक पास कर लीजिएगा, इसका गुणा कर लीजिएगा, पावर को जो नीचे है उसको ऊपर भेज दीजिएगा और भाग दे दीजिएगा। तो यहाँ ई का मान क्या आ गया, दस के पावर सात न्यूटन प्रति कूलाम आ गया। तो आप सभी विद्यार्थी समझ लिए होंगे कैसे इसको हल किया गया। अब तीसरा जो क्वेश्चन है गोले के केंद्र से 18 सेमी, अब गोले के केंद्र से यहाँ से 18 सेमी, टोटल 18 सेमी की दूरी पर किसी बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता की गणना करना है। तो जहाँ हमारा 12 सेमी था, अब यहाँ से 18 लेंगे, टोटल यहाँ से पहले 12 यहाँ तक था, अब यहाँ से 18 सेमी बाहर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता की गणना करेंगे। तो आर का मान अब 12 का जगह पे क्या लेंगे, 18 सेमी का प्रयोग करेंगे। अब यहाँ लिखेंगे सी और सी का आप हल करेंगे तो सी क्वेश्चन जो है आर बराबर क्या हो जाएगा, अब 18 सेमी हो जाएगा। सेमी को हटा दीजिए, आर बराबर क्या बनेगा, 18 गुणे दस के पावर माइनस दो मीटर हो जाएगा। तो आर का मान समझ में आ गया होगा। और क्यू का मान जो है, क्यू का मान वही मान रहेगा, क्या था, एक दशमलव छः गुणे दस के पावर माइनस सात कूलाम, क्योंकि बाहर जो आवेश कितना था तो एक दशमलव छः गुणे दस के पावर माइनस सात कूलाम था। अब वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता की गणना करेंगे तो ई बराबर क्या हो जाएगा, प्रश्नवाचक हो जाएगा। अब यहाँ ई का जो सूत्र बनेगा क्या बनेगा, एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन जीरो क्यू बटा क्या बनेगा, आर स्क्वायर. तो ये सूत्र बन गया। अब यहाँ पे जो है मान को रख लेंगे। अब ई बराबर जो हो जाएगा एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन जीरो का मान क्या है, नौ गुणे दस के पावर नौ है, क्योंकि इसका मान होता है एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन जीरो का नौ गुणे दस के पावर नौ। और क्यू का मान इसमें कितना दिया गया है, तो क्यू का मान जो है एक दस, क्यू का मान एक दशमलव छः गुणे दस के पावर माइनस सात दिया गया है, बटा हो जाएगा। और आर का मान जो दिया गया है अट्ठारह गुणे दस के पावर माइनस दो, अट्ठारह गुणे दस के पावर माइनस दो, दो बार गुणा कर लेंगे। क्यों दो बार गुणा करेंगे, क्योंकि यहाँ पर पावर देखिए दो घात है, इसलिए दो बार इसको गुणा कर लिया गया। अब इसको सॉल्व करना है, तो सॉल्व करने के बाद इसका आंसर आ जाएगा चार दशमलव चार दशमलव चार गुणे दस के पावर चार आ जाएगा। और यहाँ लिखेंगे न्यूटन प्रति कूलाम। तो वैद्युत क्षेत्र के तीव्रता की गणना जो है 18 सेमी की दूरी पर बाहर जो कितना गया चार दशमलव चार गुणे दस के पावर चार घात। तो आप सभी विद्यार्थी इसको सॉल्व कीजिएगा और सॉल्व करके पता कीजिए कि क्या ये आंसर इतना आ रहा है कि नहीं आ रहा है। आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिए। तो आज का पढ़ाई कैसा था आप सभी विद्यार्थी कमेंट करके बताइए। यदि मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए यह लाइव क्लास को चलाया जा रहा है। और इसे आप सभी विद्यार्थी अपने कॉपी में से क्या कीजिए, नोट करते चलिए। तो कल के भाग में प्रश्न नंबर जो है पाँच से लेकर के आगे के सभी प्रश्नों को हल करके बताया जाएगा। तो आज इतना ही, तो कल मिलते हैं, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।